एक साल से पूरी दुनिया स्वास्थ्य मुसीबत का सामना कर रही है। इसके लिए कई कंपनियों ने वैक्सीन बनाने का दावा तो कर लिया है, लेकिन अभी तक संक्रमण पर काबू नहीं पाया जा सका है। कुछ ही देशों में टीकाकरण शुरू हुआ है। संक्रमण के चलते दुनिया की अधिकांश अर्थव्यवस्थाओं को नुकसान हुआ है, लेकिन भारत को ये नुकसान कुछ ज्यादा ही उठाना पड़ा। तो कितना हुआ भारत को नुकसान, देखिए हमारी ये रिपोर्ट। देश में स्वास्थ्य मुसीबत से बचने के लिए मोदी सरकार ने पूर्णबंदी लगाई थी, लेकिन इससे मुसीबत ना तो रुकी और ना ही धीमी पड़ी। उल्टा इससे देश की अर्थव्यवस्था को जरूर बड़ा नुकसान हो गया। पहली तिमाही में ही अर्थव्यवस्था में तेईस दशमलव नौ प्रतिशत की गिरावट आ गई। दूसरी तिमाही में भी ये गिरावट जारी रही। हाँ, थोड़ा सुधार जरूर दिखा, क्योंकि इस दौरान कई त्योहार पड़े, लेकिन अर्थव्यवस्था फिर भी सात दशमलव पाँच प्रतिशत की गिरावट में ही रही, जिसे लेकर अर्थशास्त्र और व्यवसाय अनुसंधान सी ई बी आर में शनिवार को प्रकाशित एक रिपोर्ट में कहा गया कि भारत दुनिया की टॉप पांच अर्थव्यवस्था के देशों की सूची से बाहर हो चुका है। भारत दो हज़ार उन्नीस में दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनते हुए ब्रिटेन से आगे निकल गया था, लेकिन दो हज़ार बीस में छठवें स्थान पर आ गया। दावा किया जा रहा है कि मोदी सरकार के इस कार्यक्रम में भारत ब्रिटेन से पीछे ही रहेगा। भारत दो हज़ार पच्चीस में ही ब्रिटेन से आगे निकल पाएगा। इसके साथ ही पीएम मोदी का दो हज़ार बाईस तक पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का दावा तो अब सपना बन चुका है। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय अर्थव्यवस्था की रफ्तार पहले ही धीमी पड़ चुकी थी, जिस कारण स्वास्थ्य मुसीबत के दौर में इस पर असर सबसे ज्यादा हुआ। लेकिन राहत की बात यह है कि भारतीय अर्थव्यवस्था अब धीरे-धीरे कर गति पकड़ रही है और अगर सरकार ने सही नीतियों का पालन किया तो भारत अगले दस साल में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है। db live ki report.